हेलो नमस्कार, मैं Dr.Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे MP प्रवक्ता वर्ग एक के पाठ्यक्रम के ऊपर, जिसका कि एग्जाम 2 अगस्त 2023 को संभावित है। उसमें हमने इकाई एक पर इस वीडियो लेक्चर में विचार किया है और जब आप पाठ्यक्रम देखेंगे तो कुल 20 इकाइयों में ये पाठ्यक्रम बटा हुआ है और इसमें कुछ टेक्स्ट लगे हुए हैं, कुछ व्याकरण के पोर्शन हैं, कुछ भाषा विज्ञान से संबंधित इकाइयां हैं। तो क्रमशः हम सभी इकाइयों पर बातचीत करेंगे और इसका प्लेलिस्ट बना हुआ है। जो भी विद्यार्थी गंभीरता से इस परीक्षा की तैयारी कर रहे होंगे वो प्लेलिस्ट जरूर जाकर देखें। पहले से ही उसमें कई वीडियोज, अ, जोड़ी गई हैं। ठीक है, अब हमने सोचा कि विधिवत तरीके से इस सिलेबस को हम कंप्लीट करें। तो उसमें इकाई एक जब आप देखेंगे सिलेबस में तो लिखा गया है हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, जिसके अंतर्गत प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं, पाली, प्राकृत, शौरसेनी, अर्धमागधी, मागधी, अपभ्रंश और उनकी विशेषताएं, अपभ्रंश, अवहट्ट और पुराने हिंदी का संबंध, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं और उनका वर्गीकरण। ये इकाई एक का छोटा सा आप देख रहे हैं कि सिलेबस है और इस सिलेबस को हमने इस पूरी वीडियो में कवर करने की कोशिश की है। और देखेंगे आप कि केवल MP प्रवक्ता वर्ग एक की परीक्षा के दृष्टिकोण से ही ये टॉपिक महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि आप जिस भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं हिंदी विषय से, आपके पास सिलेबस होगा तो ये सभी टॉपिक्स कहीं न कहीं आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं। तो आप सिलेबस से बाहर, यानी कि परीक्षाओं के थंबनेल से बाहर निकलकर अपने लिए इस पूरे लेक्चर को सुनिए, आपको काफ़ी आनंद भी आएगा और आपको लगेगा कि आपका रिवीजन हो रहा है और मन को शांति भी मिलेगी। तो चलते हैं, हम बात करते हैं विस्तार से। हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि बात करें तो भारतीय आर्य भाषाओं का इतिहास लगभग साढ़े तीन हजार वर्षों का है। अगर इसमें हम और कुछ जोड़ें तो मोटे तौर पर कह सकते हैं वर्तमान समय से जोड़ते हुए कि चार हजार वर्षों का पुराना इतिहास है भारतीय आर्य भाषाओं का। भारतीय आर्य भाषाओं का अध्ययन करने के लिए भाषाविदों ने देखा कि इसमें भाषागत विशेषताएं हैं और विभिन्नताएं हैं। उनके हिसाब से भारतीय आर्य भाषाओं को तीन भागों में बांटा गया है।
जिसे कि हम प्राचीन आर्य भाषाएं, मध्यकालीन आर्य भाषाएं और आधुनिक आर्य भाषाएं के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमने टेबल भी बनाकर आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया है कि भाषागत विशेषता और विभिन्नता के कारण भारतीय आर्य भाषाओं को तीन भागों में बांटा गया है। अगर मान लीजिए सवाल पूछा जा सकता है कि भारतीय आर्य भाषाओं को कितने भागों में बांटा गया है, तो सही जवाब होगा तीन भागों में। वो तीन भाग कौन है? प्राचीन आर्य भाषाएं, मध्यकालीन आर्य भाषाएं, आधुनिक आर्य भाषाएं। अब यहाँ पर देखिए जो टेबल बनाया गया है, इसमें आप देखेंगे तो 10 से 20 क्वेश्चन समाहित है। सवाल एक पूछा जा सकता है कि प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं कब से कब तक मानी जाती हैं? तो 1500 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व के बीच में। ध्यान में आपको रखना है कि यहाँ पर ईस्वी नहीं लिखा गया है, बल्कि ईसा पूर्व लिखा गया है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि ईसा के पहले हमारा जो इतिहास आप पढ़ेंगे, चाहे वो प्राचीन इतिहास पढ़ें, ठीक है, प्राचीन इतिहास में खासतौर से ईसा पूर्व का जिक्र ज़्यादा किया जाता है। तो यहाँ पर भी है कि ईसा के जन्म के पहले का जो कालखंड है उसको हम ईसा पूर्व कहते हैं। तो प्राचीन आर्य भाषाएं जिनका समय है 1500 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व तक। इसके अंतर्गत दो भाषाएं आती हैं, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत का जो काल माना गया है 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व। ईसा पूर्व उल्टा क्रम में चलता है, घटते हुए क्रम में, ठीक है। तो इस चीज को ध्यान में आपको रखना है कि वैदिक संस्कृत यानी भारतीय आर्य भाषाओं में प्राचीन आर्य भाषा की बात करें या फिर पूरे भाषा परिवार आर्य भाषा के बारे में ही बात करें, तो सबसे प्राचीन अगर कोई भाषा है तो वो वैदिक संस्कृत है। नाम से ही लग रहा है कि ऐसी संस्कृत जिसमें वेदों का जिक्र किया गया हो। उसका समय बताया गया 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व के बीच में। इसी कालखंड में दूसरी जो भाषा विकसित हुई उसका नाम है लौकिक संस्कृत। लौकिक संस्कृत यानी ऐसी संस्कृत जिसका लोक में मौजूदगी रही हो, लोक में प्रयुक्त भाषा जो रही संस्कृत, उसको लौकिक संस्कृत कहा गया। और इसका जो समय निर्धारित किया गया 1000 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व के बीच में। तो मुख्य तौर पर इन्हीं दोनों भाषाओं को मिलाकर प्राचीन आर्य भाषा का निर्माण होता है। तो मोटे तौर पर इसका जो समय है 1500 ईसा पूर्व से लेकर 500 ईसा पूर्व, और इसके बीच में जिन दो भाषाओं का विकास हुआ उसमें वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, उनके समय के बारे में हमने विचार कर लिया। आप अपने दिमाग में इसको क्रमशः बैठाते जाइए और इस वीडियो लेक्चर को सुनने के बाद आप अपने बिस्तर पर आधे घंटे 45 मिनट आराम से विचार कीजिए कि आज हमने।
हिंदी की ऐतिहासिक जो पृष्ठभूमि रही है उसका अध्ययन किया तो उसमें क्या-क्या पढ़ा है। ठीक है, अब हम बात करते हैं दूसरी जो आर्य भाषा है उसका नाम है मध्यकालीन आर्य भाषाएँ, जिसका समय बताया गया 500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी। ध्यान में रखना है कि मध्यकालीन आर्य भाषाएँ जो हैं इसका समय एक तरफ ईसा पूर्व भी है और ईस्वी भी है, यानी कि 500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी के बीच में मध्यकालीन आर्य भाषाएँ आती हैं। अब इसमें तीन भाषाओं का जिक्र किया गया है। वो कौन सी तीन भाषाएँ हैं? वो हैं पाली, प्राकृत, अपभ्रंश और अवहट्ट। ठीक है, तो पाली का जो समय माना गया 500 ईसा पूर्व से लेकर 1 ईस्वी के बीच में। फिर प्राकृत का समय माना गया 1 ईस्वी से लेकर 500 ईस्वी के बीच में। अपभ्रंश का समय माना गया 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी के बीच में। और ये पूरा समय आप काउंट करेंगे तो यहाँ पर क्लियर हो जाएगा कि 500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईस्वी के बीच में मध्यकालीन आर्य भाषाएँ आती हैं, जिसमें पाली, प्राकृत, अपभ्रंश। अब समय पूछ लिया जाता है कई बार परीक्षाओं में कि पाली का समय कब से कब तक रहा है, तो ध्यान में रखिए 500 ईसा पूर्व से 1 ईस्वी, प्राकृत का 1 ईस्वी से लेकर 500 ईस्वी और अपभ्रंश का 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी के बीच में। ठीक है, जैसे हम हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ते हैं तो बहुत धड़ल्ले से आधुनिक काल जब हम पढ़ते हैं तो उसमें कालखंड बड़े छोटे-छोटे हैं। आप देखेंगे कि भारतेंदु युग हो गया, द्विवेदी युग हो गया, छायावाद हो गया, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, तो इनका हम कालखंड याद करके रखते हैं जो 50-50 साल के हैं, फिर धीरे-धीरे क्रमशः कम होते आते हैं। ठीक है, खासतौर से छायावाद से आप देखेंगे कि तो 18 साल हो गया, फिर 6 साल हो गया, फिर 7 साल, इस तरीके से। तो अगर हम जैसे इसको याद करके रखते हैं वैसे इन भाषाओं को भी क्रम से याद करना है कि पहले संस्कृत है, फिर पाली है, फिर प्राकृत है, फिर अपभ्रंश है। अगर आप पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को देखेंगे तो इनका विकास भी पूछता है, ठीक है, कि विकास क्रम कौन सा सही है। तो उसमें संस्कृत, फिर पाली, फिर इसके बाद प्राकृत, फिर इसके बाद अपभ्रंश, इस तरीके से यहाँ पर चिन्ह बनाकर हम याद करते हैं। ठीक है, ये सवाल प्रायः परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसको अपने दिमाग में रखिए। अब बात करते हैं हम आधुनिक आर्य भाषाएँ के बारे में। आधुनिक आर्य भाषाएँ जो हैं इनकी शुरुआत 1000 ईस्वी से मानी जाती है और ऐसा माना जा रहा है कि अब तक इनका प्रचलन है। आधुनिक आर्य भाषाओं के अंतर्गत हिंदी, बांग्ला, उड़िया, मराठी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी और अन्य जो भाषाएँ हैं वो सभी आधुनिक आर्य भाषाओं के अंतर्गत आती हैं। और इनका जो समय, जैसा कि मैंने बताया कि 1000 ईस्वी से अब तक, तो आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए कि जब ये मैं लेक्चर बना रहा हूं और आप लोग पढ़ रहे हैं तो 2023 चल रहा है। ठीक है, अगर इसको 1000 ईस्वी से हम मान लेते हैं तो 2023 चला, यानी कि जो आधुनिक आर्य भाषाएँ हैं, लगभग इनका जो समय है, आप देख रहे हैं कि 1023 वर्ष कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, इसे जोड़कर अगर देखेंगे तो तुरंत आपके दिमाग में बैठना शुरू हो जाएगा कि अच्छा इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं। वहीं देखें, इसके पहले जो है आधुनिक आर्य भाषा के पहले जो मध्यकालीन आर्य भाषा है और इसकी जो तीसरी अवस्था है अपभ्रंश अवहट्ट, ये कुल 500 ईस्वी तक ही है अगर आप इसको देखा जाए तो। ठीक है, 500 ईस्वी से लेकर 1000 ईस्वी, यानी कि 500 ईस्वी में ये खत्म हो जाती है। लेकिन आधुनिक आर्य भाषाएँ, जैसा कि मैंने बताया कि अगर अभी तक जोड़ेंगे तो लगभग ये इसका कालखंड हो गया है 1023 वर्ष। लेकिन भाषाविदों ने अभी तक इसमें कोई नया परिवर्तन नहीं देखा, इसलिए कोई अगली आधुनिक आर्य भाषा के बाद कोई जैसे कि उत्तर आधुनिक आर्य भाषा, इस टाइप से कोई निर्धारण नहीं हुआ है। तो उम्मीद है कि ये चार्ट पूरा आपको समझ गया होगा और इस चार्ट को अपने दिमाग में बैठा लीजिए। इसका विकसित रूप जो विकास क्रम है उसको भी दिमाग में रखिए। जो कालखंड है, कितने ईसा पूर्व से लेकर कितने ईसा पूर्व के बीच में, कितने ईस्वी से लेकर कितने ईस्वी के बीच में, ठीक है। और प्राचीन के अंतर्गत क्या है, मध्यकालीन के अंतर्गत क्या है, आधुनिक के अंतर्गत क्या है, पूरी चीजें आपके दिमाग में बैठ गई होंगी। जो विद्यार्थी पहले से पढ़े होंगे उनका रिवीजन हुआ होगा और ये फैक्ट्स उनके क्लियर हुए होंगे। अब क्रमशः हम इन पर विस्तार से अगर बात करें तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, जैसा कि हमने बताया कि इसमें वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत दो की चर्चा की जाती है। तो यहाँ पर बताया गया कि भारत में भाषा का प्राचीनतम रूप संस्कृत है। संस्कृत को हम देववाणी भी कहते हैं, ठीक है। और ये भी कहा जाता है कि ये हमारी हिंदी की जननी है, इसको माता के रूप में भी देखा जाता है। कारण यही है कि ये सबसे प्राचीन है, ठीक है। अब माता और जो भी आधुनिक भाषाएँ हैं, अब धीरे धीरे इसको, ये धीरे धीरे दादी हो गई, धीरे धीरे इसका क्या है कि पीढ़ी दर पीढ़ी इसके जो भी विकास क्रम है वो बढ़ते जा रहे हैं। क्योंकि दादी मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जो आज हम हिंदी बोलते हैं वो विशुद्ध तरीके से हिंदी नहीं है, बल्कि उसमें कहीं ना कहीं क्षेत्रीय भाषाओं का और अंग्रेजी का प्रयोग है, जिसको कि हम एक नई भाषा इंग्लिश का नाम दे सकते हैं, ठीक है। तो वही बात है, जब इंग्लिश आ जाएगी तो संस्कृत क्या हो जाएगी, दादी हो जाएगी। जब तक हिंदी है तब तक ये माता के रूप में। तो प्राचीनतम रूप होने के कारण संस्कृत की जो भाषिक विशेषता है इसके आधार पर दो भागों में इसको बांटा गया है, वैदिक संस्कृत, लौकिक संस्कृत, ठीक है। और जिसकी चर्चा मैंने पहले कर दी और आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि इसका जो समय कितना रहा है। ऐसे जब आप अपने दिमाग में दौड़ाएँगे चीजों को तो चीजें जल्दी से याद होती रहेंगी, जितना लिखेंगे उतना आपको याद होगा।
अब वैदिक संस्कृत क्या है, यानी कि वैदिक भाषा, इसे प्राचीन संस्कृत भाषा भी कहते हैं। इस, इस भाषा में वेद, वेदांग, ब्राह्मण, आरण्यक उपनिषद लिखे गए हैं। यानी कि वैदिक संस्कृत ऐसी संस्कृत है जिसमें वेदों की रचना हुई है, वेदांगों की रचना हुई है, ब्राह्मण ग्रंथ जितने हैं या फिर आरण्यक उपनिषद जितने लिखे गए हैं वो सभी प्राचीन संस्कृत में लिखे गए हैं। वैदिक भाषा में कुल बावन ध्वनियों का जिक्र किया गया है, जिसमें तेरह स्वर और उनतालीस व्यंजन पाया जाता है, इनका प्रयोग होता था। इस प्राचीन भाषा में तीन लिंग, तीन वचन और आठ कारक की चर्चा की गई है। प्रायः अगर आप यूपी टीजीटी पीजीटी की तैयारी कर रहे होंगे तो उसमें संस्कृत का भी पोर्शन पढ़ना होता है, तो वहां पर यह सवाल पूछा जाता है कि संस्कृत में कितने लिंगों का प्रयोग होता है, संस्कृत में कितने वचनों का प्रयोग होता है, संस्कृत में कितने कारकों का प्रयोग होता है। ठीक है, तो मुख्य रूप से संस्कृत में तो छह कारकों का प्रयोग होता है, लेकिन बाद में आकर हिंदी में आठ कारक बन गए। तो वैदिक संस्कृत की जब भी चर्चा की जाएगी तो आपके दिमाग में तुरंत एक खाका बनना चाहिए, एक मैप बनना चाहिए कि ऐसी संस्कृत जो कि प्राचीन संस्कृत है, जिसमें वेदों, वेदांगों, ब्राह्मण ग्रंथों, उपनिषदों की रचना की गई है। और बाकी अगर आप और गहराई से जानना चाहते हैं तो इसको भी याद करके रख सकते हैं कि बावन ध्वनियां हैं। संयोग की बात है कि अभी भी बावन ध्वनियों की चर्चा की जाती है अगर हिंदी व्याकरण आप पढ़ेंगे तो, ठीक है, लेकिन वहां पर स्वर की संख्या और व्यंजन की संख्या अलग-अलग है, ठीक है ना। बाद में कुछ संयुक्त स्वर और संयुक्त व्यंजन आ गए हैं, तब ये टोटल संख्या बावन गई है। जब हम हिंदी व्याकरण पर बात करेंगे कभी तो विस्तार से बताएंगे। बाकी मेरी कोशिश रहती है कि आप को रिलेट करके पढ़ें, जिससे कि आपका दिमाग में गतिमानता रहे, ठीक है। और जैसा कि आप जानते हैं कि जब जल अगर एक जगह रहता है तो उसमें सड़ापन आ जाती है, लेकिन वही पानी में गतिमानता रहती है तो वो पानी शुद्ध रहता है। तो अपने दिमाग में भी जितने तथ्यों को आपने जुटा कर रखा है, ऐसा नहीं है कि जो चीज मैं बता रहा हूं वो आपके लिए कोई नई चीज है। अब हम बात करते हैं लौकिक भाषा के बारे में, जो लौकिक संस्कृत है। भाषा विकास में वैदिक संस्कृत के बाद की अवस्था को लौकिक संस्कृत कहा जाता है। इस भाषा को संस्कृत या क्लासिक संस्कृत भी कहते हैं और यही संस्कृत लोकमानस में ज्यादा मान्यता प्राप्त है, ठीक है। जो भी लौकिक संस्कृत है यही लोक जीवन से जुड़ी हुई है। लौकिक भाषा का भाषिक विवेचन सबसे पहले पाणिनिकृत अष्टाध्यायी में मिलता है। पाणिनि, जिनको कि संस्कृत व्याकरण में महत्वपूर्ण रूप से माना जाता है, और इनकी जो रचना है अष्टाध्यायी, जो कि आठ खंडों में बटी हुई है, आठ अध्याय हैं। वैसे आप लोगों ने अगर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन में संस्कृत पढ़ा होगा तो इसी का एक छोटा रूप है लघु सिद्धांत कौमुदी। बहुत सारे विद्यार्थी हमारे यहाँ पर जुड़े होंगे वो जरूर कमेंट्स कर कर बताएं कि लघु सिद्धांत कौमुदी के रचनाकार कौन है। एक होमवर्क आप लोगों को मैं दे रहा हूं। यही पाणिनि का जो एक छोटा रूप है, खासतौर से अष्टाध्यायी आप देखेंगे कि संस्कृत पढ़ने वालों को भी नहीं पढ़ाया जाता है, बल्कि लघु सिद्धांत कौमुदी ज्यादा पढ़ाया जाता है। तो लौकिक संस्कृत का सबसे पहले जिक्र पाणिनि के अष्टाध्यायी में मिलता है। लौकिक संस्कृत में रामायण, महाभारत, अर्थशास्त्र, नाट्यशास्त्र, अभिज्ञान शाकुंतलम, कादम्बरी आदि प्रसिद्ध रचनाएं लिखी गई हैं। तो रामायण की जब मैं बात करूंगा तो ये वाल्मीकि रामायण की चर्चा है। महाभारत वेद व्यास, ठीक है। अर्थशास्त्र जब मैंने कहा तो कौटिल्य, नाट्यशास्त्र भरत, अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास और कादम्बरी बाणभट्ट। तो ये प्रमुख ऐसी रचनाएं हैं जो कि लौकिक संस्कृत में लिखी गई हैं। अब आपके दिमाग में ये चीज जरूर आ रही होगी कि हमने जो संस्कृत पढ़ी, यानी जो भी विद्यार्थी संस्कृत से अपनी पढ़ाई किए होंगे ग्रेजुएशन के दिनों में या फिर पीजी किए होंगे, वो यही संस्कृत पढ़े थे। अगर वो सिलेबस उठाकर देखेंगे तो लौकिक संस्कृत का उन्होंने अध्ययन किया। हालांकि संस्कृत में भी कई पार्ट हैं, जैसे संपूर्णानंद विश्वविद्यालय में जो संस्कृत पढ़ते हैं उनका थोड़ा सा अलग रहता है, वो हो सकता है कि वैदिक संस्कृति की तरफ बढ़े हों, लेकिन आमतौर पर जब भी संस्कृत की बात की जाएगी तो लौकिक संस्कृत आपके दिमाग में आना चाहिए। मैं विस्तार से इसलिए बता रहा हूं कि आप फर्क कर लें कि वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत आखिर है क्या। आप एक चीज पढ़े होंगे अभिज्ञान शाकुंतलम, इसमें जितने भी संवाद हैं, क्योंकि ये नाटक है, सात अंकों में बटा हुआ है, ठीक है, तो इसमें जो संवाद है, जब कोई उच्च वर्ग का पात्र होता है और अपनी बातों को कहता है तो संस्कृत में इसका अपनी बातों को कहता है। लेकिन जब कोई निम्न वर्ग का पात्र होता है तो उसी समय आप देखेंगे कि ब्रैकेट में प्राकृत का उल्लेख किया गया है। ये अंतर देखिए, यानी कि संस्कृत के समानांतर प्राकृत भी लोक जीवन में प्रचलित थी। इस अंतर को भी आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो उम्मीद है कि वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत दोनों आप समझ गए होंगे और प्राचीन भारतीय आर्य भाषा को भी समझ गए होंगे। आगे बात करते हैं मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा के ऊपर। जब मैं मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा कहा तो यहां पर आपके दिमाग में ब्रैकेट में इसका समय भी आ गया होगा। पाली, जिसमें कि पहली भाषा के रूप में मैंने बताया था कि पाली है, पाली को मध्यकालीन आर्य भाषा की प्रथम अवस्था कहा जाता है। सवाल पूछा जा सकता है कि मध्यकालीन आर्य भाषा की प्रथम अवस्था किसे कहा जाता है, तो अब आपके दिमाग में तुरंत आएगा कि ये पाली भाषा है, ठीक है, क्योंकि आपको क्रम पता होगा कि संस्कृत है, फिर पाली है, फिर प्राकृत है, फिर इसके बाद अपभ्रंश है।
तो प्रथम अवस्था क्या हो गई? पाली हो गई। अब पाली के नाम को लेकर काफी डिबेट रहा है, विवाद रहा है। ठीक वैसे ही जैसे कि आप आदिकाल पढ़ेंगे तो आदिकाल के नामकरण को लेकर विद्वानों में काफी मतभेद रहा है। इसके पहले आपने देखा कि संस्कृत को लेकर कोई मतभेद नहीं है, लेकिन पाली के शब्द को लेकर, इसके अर्थ को लेकर मतभेद रहा है। कुछ विद्वानों के अनुसार पल्ली से पाली शब्द की व्युत्पत्ति हुई है। पल्ली का अर्थ है ग्राम। इस प्रकार पाली का अर्थ होगा ग्रामीण भाषा। मैं जब छत्तीसगढ़ में कभी रहा करता था तो उधर जाता था तो एक जगह थी पाली, ठीक है, पाली एक जगह थी वहां पर। आप लोगों के इलाके में भी हो सकता है कि इस तरीके से नाम दिखाई पड़ जाए, बस कोरिलेट करने के लिए ही बोल रहा हूं। तो सामान्य रूप में आपको ध्यान में रखना है कि पल्ली, पल्ली का मतलब क्या है? ग्राम। वैसे तो हम लोगों ने विलेज मतलब ग्राम जाना, गांव मतलब ग्राम, ठीक है, लेकिन पल्ली का अर्थ होता है ग्राम और पाली का शाब्दिक अर्थ हो गया ग्रामीण भाषा। लेकिन कुछ विद्वानों का मानना है कि पल्ली को प्राकृत का तद्भव रूप मानते हैं। उनके अनुसार प्राकृत से पहले पाइल तथा अंत में पाली हुआ। कैसे ये बदला हुआ है, ठीक है, इसका कैसे ये चेंज हो रहा है। तो इसी तरीके से विद्वानों में मतभेद रहा है कि आखिरकार पाली नाम कैसे पड़ा हुआ है। तो बस उन डिबेटों को आपको ध्यान में रखना है। पाली शब्द की उत्पत्ति पाटली यानी पाटलिपुत्र से भी मानी जाती है। इस संदर्भ में पाली का अर्थ हुआ मगध की भाषा। अब आप देख रहे हैं ये जो पॉइंट है ये कहीं ना कहीं बिहार से जुड़ जा रहा है। पाटलिपुत्र, एक समय था कि जितने भी कुछ सम्राट हुआ करते थे प्राचीन भारत में, उनकी राजधानी हुआ करती थी पाटलिपुत्र। तो पाली का संबंध उस पाटली से भी लगाया गया है और एक अर्थ निकाला गया कि ठीक है, पल्ली मतलब ग्राम और पाली का मतलब ग्रामीण भाषा, लेकिन हो सकता है कि पाली ऐसी भाषा जो कि मगध क्षेत्र में बोली जाती रही हो। वर्तमान समय में आप देखेंगे कि मगध क्षेत्र में मगही बोली जाती है, लेकिन मगही आधुनिक आर्य भाषा में आ जाएगी। लेकिन एक जमाना था जब पाली का प्रयोग मगध में भी होता था और उसको मगध की भाषा के रूप में हम जानते थे। लेकिन यहीं पर विद्वानों ने अपनी बातों को नहीं रोका, बल्कि आगे भी विचार करते रहे। कुछ विद्वान का मानना है कि पाली को पाठ का रूपांतरित शब्द मानते हैं। पाली शब्द का एक संबंध पंक्ति से माना गया है। बुद्ध वचनों में जो पंक्तियां प्रयुक्त की गई हैं उन्हें भी पाली कहा जाता है।
और ये जितने पॉइंट हम बता रहे हैं, ये सभी पॉइंट्स आपकी परीक्षाओं के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप अपने दिमाग में रखिए, क्योंकि यहीं से सवाल बन जाते हैं कि बुद्ध अपना उपदेश किस भाषा में दिए, तो विकल्प में पाली और प्राकृत दोनों हो जाएगा, ठीक है। और यहीं पर क्या हो जाएगा, जो विद्यार्थी ध्यान नहीं देंगे वो कंफ्यूजन में आ जाएंगे। पाली में बुद्ध ने अपना प्रचार प्रसार किया और प्राकृत में महावीर स्वामी ने किया। तो ये दोनों अंतर आपको अपने दिमाग में रखना है। अब बुद्ध के वचनों की चर्चा करें तो आपने पढ़ा होगा पिटक, ठीक है। एक वहां बौद्ध जितनी भी बातें कही गई हैं पिटकों में लिखी गई हैं, और इसको भी तीन भागों में बांटा गया है, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। ये सभी इतिहास का पोर्शन मैं बता रहा हूं, क्योंकि भाषा का संबंध इतिहास से भी जुड़ा रहता है। जैसे इतिहास का विकास होता है वैसे ही भाषा का भी विकास होता है, तो जोड़ कर देखना पड़ेगा आपको। तो बुद्ध के वचनों का जो भी संकलन जिस भाषा में किया गया है उसे पाली कहा गया। कुछ विद्वानों का मानना है कि पाली को बौद्ध साहित्य को पालने वाली या रक्षा करने वाली भाषा भी माना गया है। तो ये सभी सवाल अगर आएंगे तो मुझे उम्मीद है कि आप लोग तुरंत इस लेक्चर को याद करके सही उत्तर तक पहुंच जाएंगे। अब बात करते हैं, कुछ हम विद्वानों की रायों को देखते हैं जो प्राय परीक्षाओं में पूछे गए हैं। हमने जब ये नोट्स तैयार करना शुरू किया था तो लगभग आठ दस विद्वानों का दिया था, लेकिन पूर्व की परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमने इंपॉर्टेंट विद्वानों को ही रखा है। विधुशेखर भट्टाचार्य, पहले तो दिमाग में रखिए कि विधुशेखर भट्टाचार्य का जब भी नाम आएगा तो तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए कि ये पाली भाषा के जानकार थे, ठीक है। इन्होंने कहा कि पाली शब्द कैसे बना हुआ है। इन्होंने कहा कि पंक्ति, पंक्ति से बना पंक्ति, पंक्ति से बना पत्ती, पत्ती से बना पट्टी और पट्टी से बना पल्ली, पल्ली से बना पाली। तो ये क्रमशः विकास हुआ है, ठीक है। पंक्ति तो हम लोगों ने सुना है कि पंक्ति मतलब लाइन या फिर जिसमें लोग पंक्ति लगाकर खड़े होते हैं, लेकिन यहाँ पर देखिए पाली शब्द की भी उत्पत्ति कैसे हुई है। पंक्ति, पंक्ति, पत्ती, पट्टी, पल्ली, पाली, ठीक है। तो पूछा जा सकता है कि विधुशेखर भट्टाचार्य के अनुसार पाली का सही विकास क्रम क्या है, और इन्हीं क्रमों को तोड़ मरोड़ कर चार ऑप्शन बना दिए जाएंगे, तो फिर ये बहुत कठिन सवाल हो जाएगा। इसके बाद भंडारकर ने विचार किया और वाकर नागल, दोनों का विचार एक ही तरीके का था कि प्राकृत, पाकट, पहाड़, पाउल, पाली। तो देख रहे हैं कि इन दोनों विद्वानों के विचारों में कैसे अंतर हो रहा है। तो इन विकासों को जरूर ध्यान में रखिए कि कौन क्या माना हुआ है। इसके अतिरिक्त प्राय सवाल पूछा जाता है एक उदय नारायण तिवारी। उदय नारायण तिवारी नाम से लग रहा है कि ये आधुनिक भाषाविद हैं और इनकी एक किताब है, ठीक है, हिंदी भाषा का उद्भव और विकास। तो उसमें इन्होंने पाली भाषा के विकास क्रम को या फिर शब्द की व्युत्पत्ति को तोड़ा है। इन्हों, इन्होंने कहा पा, फिर इसके बाद कहा एक धातु जोड़ा णी, ठीक है, और फिर इसके बाद इन्होंने कहा कि इसमें ली, और इस तरीके से इसका लोप हो जाता है और ये शब्द बन जाती है, बन जाता है पाली। तो ये भी पूछ लिया जाता है कि उदय नारायण तिवारी के अनुसार क्या है। तो इन तीन विद्वानों का को आपको ध्यान में रखना है, यहीं से सवाल ज्यादातर पूछा जाता है। अब पाली भाषा के कुछ व्याकरणाचार्य भी रहे हैं। उन व्याकरणाचार्यों को बस याद करने का एक ही तरीका है कि उन्होंने अपने नामों के आधार पर ही अपने किताबों का नाम रखा हुआ है, ठीक है। जैसे न्यूटन के नियम, तो न्यूटन ने जो नियम दिया था उसी के नाम पर न्यूटन का नियम हो गया। उसी तरीके से जितने भी पाली भाषा के जानकार हैं, पाली भाषा के जानकार अगर कोई होगा तो वो बौद्ध साहित्य और सिद्धांतों को भी जानता होगा, ठीक से समझता होगा। तो जितने भी इसमें विद्वान रहे हैं सब अपने नाम के आधार पर ही अपनी किताबों का नाम रख दिए, इसलिए याद करने में बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। उसमें एक विद्वान है बुद्ध घोष, ठीक है। बुद्ध घोष ने एक किताब लिखी जिसका नाम है विशुद्धिमग्ग, ठीक है। इसको आप नोट कर लीजिए कि ये बुद्ध घोष की रचना है विशुद्धिमग्ग, जिसको कि बौद्ध सिद्धांतों का कोश कहते हैं। इसे सुसंधिकप्प और कच्चानगंध भी कहा जाता है। यह पाली का सर्वश्रेष्ठ व्याकरण माना जाता है। जो विशुद्धि मग्ग है, जो कि बुद्ध घोष द्वारा लिखा गया है, पाली भाषा का सर्वश्रेष्ठ व्याकरण इसको माना गया है। तो इतना ध्यान में रखिए। बाकी आगे नाम आपको आएगा कात्यायन, मोगलान, ठीक है, ये नाम आएगा। तो कात्यायन की किताब का नाम महाकात्यायन है, और मोगलान, मोगलान की किताब का नाम है मोगलान व्याकरण, और कात्यायन की किताब का नाम है कात्यायन व्याकरण। तो जैसा कि मैंने कहा कि अपने नाम पर ही उन्होंने किताब का नाम भी रख दिया है। पाली की कुछ विशेषताओं के ऊपर हम बात करते हैं, क्योंकि इस पाठ्यक्रम में पूछा भी गया कि विशेषताएं भी आपको ध्यान में रहनी चाहिए। तो ध्वनि संरचना के आधार पर कुछ विशेषताएं, जिसमें कि कात्यायन और मोगलान का नाम आपको प्रायः देखने में आएगा। कात्यायन के अनुसार पाली में 41 ध्वनियां हैं। कात्यायन के अनुसार पाली में कुल 41 ध्वनियां हैं, जिनमें 8 स्वर हैं और 33 व्यंजन हैं। तो जब आप इसको इस तरीके से याद करेंगे, बगल में आप संस्कृत भी लिखेंगे तभी आपको याद करने में सहूलियत होगी। संस्कृत में 13 स्वर थे और उनतालीस व्यंजन थे, इसमें कहा गया कि बावन ध्वनियां हैं। लेकिन पाली में आप आकर देख रहे हैं कि ध्वनियों की संख्या कम हो गई। इसमें कहा गया कि 8 स्वर हो गए और 33 व्यंजन हो गए। व्यंजन आप देख रहे हैं कि जस के तस बने हुए हैं, दो चार का अंतर है, स्वर में भी उसी तरीके का अंतर हो रहा है, 41 हो गया।
फिर मोगलान आए, उन्होंने कहा कि पाली में ध्वनियों की संख्या तैंतालीस है। अब तैंतालीस कैसे है? इन्होंने कहा कि दस स्वर हैं और तैंतीस व्यंजन है, यानी स्वरों को इन्होंने दो स्वरों को बढ़ा दिया। तो ये विवाद रहे हैं विद्वानों में, उनको आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि सवाल विद्वानों के अनुसार ही पूछा जाएगा कि कात्यायन कितना माने हैं या फिर मोगलान कितना माने हैं, ठीक है। तो एक ही साथ आपने दो भाषाओं का देख लिया, संस्कृत का भी आपको याद हो गया और पाली का भी याद हो गया, दोनों विद्वानों के अनुसार। अब बात करते हैं कि पाली में प्रयुक्त वर्ण कौन से हैं, ठीक है। तो स्वर वर्ण के बारे में बात की जाए तो पाली में भी दीर्घ स्वर, ह्रस्व स्वर, दो तरीके के स्वर बोले जाते थे। दीर्घ में आ हो गया, ई, उ, ए, ओ, ह्रस्व में अ, ई, उ, ठीक है। व्यंजन वर्ण में देखें तो क, ख, ग, घ, अंग पूरा उसी तरीके से, च वर्ग हो गया, ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग और य वर ल स, ठीक है। और एक तरीके से आप देख रहे हैं कि नया यहाँ पर एक वर्ण है जिसको कि ल कहा जाता है, ठीक है। संस्कृत में जो री का प्रयोग होता था और री का संस्कृत में, ये इसीलिए इसकी संख्या कम हो गई है स्वरों की पाली में आकर, ठीक है। जहां संस्कृत में तेरह थे, पाली में आकर आठ हो गए और मोगलान ने तो दस कहा, तो इन्हीं दोनों को पाली में समाप्त कर दिया गया है। ये सवाल पूछा जा सकता है, यहाँ से सवाल बनेगा कि पाली में कौन स्वर नहीं है, तो इसमें री और री दोनों को आपको ध्यान में रखना है कि ये समाप्त कर दिए गए थे। और इसके बाद श, मूर्धन्य श दोनों के स्थान पे दंत्य स हो गया, ठीक है। जैसे हम लोग याद करते हैं और हिंदी का सबसे कठिन यहाँ पर यही सब देखा जाता है कि आपका उच्चारण सही नहीं है, तालव्य श में आप श नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। मूर्धन्य में जाकर आपका मूर्धा में जिह्वा नहीं जा रही है श, ठीक। जैसे मैं लिखूं शीर्षक, तो इसको आप बोलकर प्रयास कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से हम बोलें सड़क, तो कई बार हम लोग बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं और हमारे हमारे उच्चारण में अशुद्धियां भी हो जाती हैं इन तीनों सओं को लेकर। लेकिन पाली में एक काम किया गया कि इन दोनों स को हटा दिया गया और केवल एक ही स हो गया, जिसे यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, शिष्य लिखा गया है, तो क्या हो गया, शिष्यो। तो इसका मतलब है कि तालव्य स और मूर्धन्य स पाली में नहीं थे, केवल दंत्य स का प्रयोग होता था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टिकोण से। इसके बाद क्या हुआ कि संयुक्त व्यंजनों में भी अत्यधिक परिवर्तन हुए, क्योंकि संस्कृत की जटिलता का एक बड़ा कारण यही है। सरलीकरण के प्रयासों में संयुक्त व्यंजनों का रूप परिवर्तन होना स्वाभाविक ही था, यानी कि संयुक्त व्यंजनों में भी पाली में आकर बदलाव हुआ सरलीकरण को ध्यान में रखते हुए। तो इस शब्द को आपको ध्यान में रखना है कि कई बार भाषा में परिवर्तन सरलीकरण को ध्यान में रखते हुए भी किया जाता है।
पाली की व्याकरण संरचना के बारे में बात करें तो पाली में संस्कृत के नपुंसक लिंग का लोप हो गया। जैसा कि हमने ऊपर बताया था कि संस्कृत में कुल तीन लिंग, ठीक है, तो नपुंसक लिंग का क्या हो गया, लोप हो गया, यानी कि दो ही इसमें लिंग माने गए। पाली में संस्कृत के द्विवचन का भी लोप हो गया, इसमें एक वचन और बहुवचन, जैसे हिंदी में आप देखते हैं उसी तरीके से पाली में भी हुआ। तो धीरे धीरे आपके दिमाग में बैठ रहा होगा कि जो हिंदी आज हम लोग पढ़ते हैं वो अचानक नहीं बनी हुई है, बल्कि उसके पहले भाषा का विकास हुआ और क्या-क्या चीजें परिवर्तित हुई हैं, धीरे धीरे समझ में आना शुरू हो गया होगा। आगे है कि अधिकतर व्यंजनांत प्रातिपदिक स्वरांत होने लगे। इस प्रक्रिया में अंतिम हलंत व्यंजन हटने लगा या उसमें स्वर जोड़ा जाने लगा। जैसे हो गया जगत, जगत को कट करके कह, कह दिया गया जग। कई बार आपने सुना होगा कि इस जग में, यानी इस जगत में, तो जगत भी चलता है, जग भी चलता है। राजन मतलब राज, ठीक है। तो इस तरीके से शब्दों में परिवर्तन होने लगा। विभक्तियों और परसर्गों की जटिलता को दूर करने का प्रयास अन्य तरीकों से भी हुआ। पाली की क्रिया रचना से ही हिंदी में प्रयुक्त होने वाली क्रियाओं का विकास होना प्रारंभ हो गया था। जैसे भूत, भूत का मतलब हुआ, हुआ या हुई रूप में हिंदी में इसका विकास हुआ, ठीक है। तो देख रहे हैं आप व्याकरणिक संरचना पाली की कैसी रही है, इन मोटी-मोटी चीजों को आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं कुछ शब्दकोशीय प्रवृत्तियों के ऊपर। पाली की शब्द संपदा मतलब वोकेबुलरी जो है, इसका मूल आधार स्वाभाविक रूप से तद्भव शब्द है। जैसे हम संस्कृत की बात करें तो संस्कृत में क्या होता है, तत्सम शब्दों की प्रधानता है, और पाली में आप देख रहे हैं कि तद्भव शब्द ज्यादा है। अगर सवाल पूछा जाए कि पाली की खास विशेषता क्या है, तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज, तुरंत आप बता देंगे कि तद्भव शब्दों की बहुलता है। जबकि संस्कृत में क्या है, तत्सम शब्दों की बहुलता है। स्थानीय व देशज शब्दों का विकास तेजी से हुआ पाली में भी। जैसे धड़ का मतलब स्त्री, बप का मतलब पिता, ढेकड़ी का मतलब ढक्कन। अब ये सारे शब्द नहीं सुनाई देते हैं, ठीक है। कई जगह जैसे बप्पी, बप्पी शब्द चला है, बप्पी लहरी, ठीक है, लेकिन इसी को बाद में बदल गया बाप में, जैसे पिताजी ना, इसी तरीके से ढेकड़ी ढक्कन हो गया। अब जैसे ये धड़ लिखा हुआ है, इसको धन भी कहा जाता है कई बार, ठीक है, इसी से शब्द बना धनिया, ठीक। भोजपुरी में ये शब्द ज्यादातर चलते हैं और गाने भी बने हुए हैं भोजपुरी में, सब धन ऐसे करके, ठीक है। तो इस तरीके से तो ये शब्दकोशीय प्रवृत्तियाँ रही हैं। अब हम बात करते हैं प्राकृत के ऊपर, जो दूसरी है भाषा है। इसको मध्यकालीन आर्य भाषा की दूसरी अवस्था कहा जाता है। पहली अवस्था हमने बताया कि वो पाली थी, लेकिन यहाँ पर दूसरी अवस्था आप देख रहे हैं कि प्राकृत है। मोटे तौर पर प्राकृत का समय एक ईस्वी से 500 ईस्वी तक माना जाता है, यानी कि लगभग 500 वर्षों का है ये। प्राकृत के विकास की अवस्थाओं को किशोरी दास वाजपेयी आदि व्याकरणियों ने या फिर व्याकरणविदों ने तीन चरणों में बांटकर देखा है। किशोरी दास वाजपेयी का जब मैंने नाम लिया तो इनकी एक खास रचना है जिसका उल्लेख यहाँ पर नहीं किया गया है, लेकिन आपके दिमाग में वो कौंध गया होगा क्योंकि आप लोग लगातार तैयारी से जुड़े हुए हैं। इनकी एक रचना है हिंदी शब्दानुशासन। ठीक है, कमेंट्स करके आप बता भी सकते हैं, याद भी कर सकते हैं। तो किशोरी दास वाजपेयी प्राकृत में अध्ययन किए, प्राकृत का अध्ययन किए और चार भागों में बांटकर इसको देखे। इन्होंने कहा प्रथम प्राकृत, प्रथम प्राकृत प्राकृत की प्रचलित भाषा जिसको कि जन भाषा कहा गया। एक और विद्वान आए जिसको कि नामी साधु इनका नाम है। इन्होंने प्राकृत के संबंध में लिखा है प्राक पूर्व कृतम प्राकृत, अर्थात पहले से बनी हुई भाषा। ये कई बार सवाल पूछा जाता है कि यहाँ पर जो ये वाक्य लिखा गया है प्राक पूर्व कृतम प्राकृत, इसका हिंदी में अनुवाद क्या होगा। एक बार ये जीडीसी के एग्जाम में आ चुका है, इसलिए मैं आप सभी को अलर्ट कर रहा हूं। ध्यान में रखना है कि पहले से बनी हुई भाषा यानी कि प्राकृत। द्वितीय प्राकृत कौन सी है? कुछ विद्वान ऐसा मानते हैं कि संस्कृत के सरलीकरण के कारण प्राकृत भाषा बनी। देखिए क्रम आप देखेंगे तो संस्कृत है, फिर पाली है, फिर प्राकृत है, लेकिन बीच-बीच में प्राकृत का नाम यहाँ पर उल्लेख नहीं हो रहा, सीधे संस्कृत से प्राकृत से जोड़ा जा रहा है। और इसको भी चार भागों में बांटा गया, प्रथम प्राकृत, द्वितीय प्राकृत। कुछ विद्वानों ने कहा कि जो प्राकृत भाषा है ये संस्कृत का सरलीकरण रूप है। हेमचंद्र ने लिखा प्रकृति ही संस्कृतम तत्र भवम तत् आतम वा प्राकृतम। हेमचंद, ये वही हेमचंद हैं जिन्होंने एक, इनको प्राकृत का व्याकरण पाणिनि भी कहा जाता है, और इनकी किताब है शब्दानुशासन या फिर काव्य अनुशासन, इस तरीके से किताब का नाम है। तुरंत आप लोग भी अपने दिमाग में इसको दौड़ाइए। इन्होंने प्राकृत के बारे में लिखा कि प्रकृति ही संस्कृतम तत्र भवम तत् आतम वा प्राकृतम, यानी प्रकृति का मूल संस्कृत है और जो संस्कृत से आगत है वह प्राकृत है।
मान लीजिए इतना दूर से ये सवाल पूछ लिया जाए, ये किसका कथन है? जो संस्कृत से आगत है वह प्राकृत है। नाम दे दिया गया किशोरी दास वाजपेयी, हेमचंद, रामचंद, ठीक है, और नामी साधु। तो जितने भी बच्चे यहाँ पर वीडियो लेक्चर को गंभीरता से अपने लिए देख रहे हैं, वो तुरंत बता देंगे कि ये हेमचंद ने इस बात को कहा था कि जो संस्कृत से आगत है वह प्राकृत है। द्वितीय प्राकृत को साहित्यिक प्राकृत भी कहते हैं। अब यहाँ पर ध्यान में रखना है कि जो दूसरा भेद किया गया संस्कृत प्राकृत का, उसको कहा गया साहित्यिक प्राकृत। ठीक है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। प्रथम को नहीं कहा गया बल्कि द्वितीय को कहा गया। अब तीसरा भेद है तृतीय प्राकृत, यानी प्राकृत के बाद की भाषा अपभ्रंश को कुछ विद्वान तृतीय प्राकृत भी कहते हैं और ये कहा जाता है, ठीक है, अपभ्रंश जो कि तृतीय प्राकृत के रूप में जाना जाता है। और यहाँ पर सामान्य रूप से वर्तमान काल में प्राकृत नाम उस भाषा के लिए रूढ़ हो गया है जो ईस्वी सन की शुरुआत से पांचवीं शताब्दी तक प्रमुख साहित्यिक भाषा के रूप में प्रचलित रही है। अब आचार्य रामचंद्र शुक्ल का इतिहास ग्रंथ पढ़े होंगे तो उन्होंने लिखा है कि हिंदी का विकास प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से हुआ था। तो कहीं ना कहीं प्राकृत को अपभ्रंश से भी जोड़कर देखने का प्रयास किया गया है। इसके समय के बारे में भी बता दिया गया। मोटे तौर पर अगर देखा जाए, शॉर्ट में याद करना चाहते हैं तो प्राकृत की प्रथम अवस्था पाली, प्राकृत की द्वितीय अवस्था जो है वो है प्राकृत, और प्राकृत की तृतीय अवस्था वो है अपभ्रंश। यानी कि संस्कृत के बाद तुरंत प्राकृत को ही अगर लाया जाए तो प्राकृत का ही एक भेद मान लिया गया पाली को। ठीक है, यहाँ पर इस चीज को आपको समझना है। तो प्राकृत की पहली अवस्था जो थी वो पाली, दूसरी अवस्था खुद प्राकृत, जिसको कि साहित्यिक क्या कहा गया, साहित्यिक भाषा के रूप में माना गया है। और प्राकृत की तृतीय अवस्था जो है अपभ्रंश, जिससे कि बाद में चलकर हिंदी का विकास होता है। तो इन तीनों अवस्थाओं को बिल्कुल ध्यान में रखिए, कई बार सवाल घुमा फिराकर पूछे जाते हैं। अब बात करते हैं हम प्राकृत की विशेषताएं के ऊपर। ठीक वैसे ही हमें विशेषताओं पर जब भी चर्चा करना है तो ध्वनि को जरूर ध्यान में रखना है। ठीक है, ध्वनि संरचना संबंधी विशेषताएं। पाली से प्राकृत में क्या परिवर्तन होता है? विसर्ग के लुप्त होने की प्रक्रिया पाली में ही शुरू हो गई थी, जैसे देव से देवो और हिंदी में चलकर ये देव में बदल गई। पाली में यह व्यंजन का प्रयोग पर्याप्त मात्रा में होता था, जबकि प्राकृत में प्रायः यह समाप्त होने लगा और उसके स्थान पर ज प्रयुक्त होने लगा। जैसे आपने कई बार सुना होगा कि लोग बोलते हैं जैसे यज्ञ हो रहा है, तो कई बार लोग बोलते हैं यज्ञ हो रहा है। ठीक है, तो वही आप देख रहे हैं परिवर्तन कि पाली में यह व्यंजन का प्रयोग पर्याप्त मात्रा में होता था, लेकिन जैसे ही प्राकृत भाषा आई तो य के समाप्त समाप्ति हो गई और य के स्थान पर क्या हो गया, ज का प्रयोग होने लगा। ठीक है, और यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, यश जस, यह जो, ये देख लीजिए आप उदाहरण देख लीजिए, पूरा समझ में आपको आ जाएगा। तो एक परिवर्तन आपको देखना है कि प्राकृत में ज का प्रयोग पर्याप्त मात्रा में शुरू हो गया था और, और कुछ परिवर्तन हुए हैं प्राकृत में जो कि आपको ध्यान में रखना है। पाली में संस्कृत के संयुक्त व्यंजनों को सरल करने की कोशिश की गई थी, ऊपर मैंने बताया था कि सरलीकरण का प्रयास किया गया था। उसके लिए प्राकृत में द्वितीयकरण की प्रक्रिया आरंभ हुई। द्वितीयकरण मतलब कि जैसे मैं तत्व लिखा, ठीक है, तो इसमें त क्या हो गया, द्वितीय हो गया। जैसे मैंने लिखा आ, मैंने लिखा कबड्डी, ठीक है, तो इसमें क्या हो गया, द्वित हो गया। तो द्वितीय का द्वितीयकरण होने लगा शब्दों में। प्राकृत में पहली बार इससे अगले चरण के रूप में एक नई परंपरा शुरू हुई जिसे क्षतिपूरक दीर्घीकरण कहा जाता है। ठीक है, ये क्षतिपूरक दीर्घीकरण प्राकृत की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। अगर आपने हिंदी साहित्य का सरल इतिहास पढ़ा होगा तो विश्वनाथ त्रिपाठी ने भी इसका जिक्र किया है, क्षतिपूरक दीर्घीकरण। तो आपको एग्जाम के दृष्टिकोण से ध्यान में रखना है कि अगर सवाल पूछा जाए कि क्षतिपूरक दीर्घीकरण किस भाषा की विशेषता है, तो आप ये नहीं बताएंगे कि संस्कृत है, पाली है, बल्कि तुरंत आपके दिमाग में आएगा कि हमने Anuraj Hindi Academy में पढ़ा था कि प्राकृत की विशेषता है। और यही क्षतिपूरक दीर्घीकरण हिंदी के विकास में सबसे महत्वपूर्ण प्रक्रिया मानी जाती है। अब यहां पर आप देख रहे हैं कि द्वितीयकरण हुआ था मिच्चू, ठीक है, मिच्चू का क्या हो गया, मृत्यु हो गया। फिर बाद में मीच शब्द में हो गया। इसी तरीके से जिह्वा, जिह्वा हो गया, फिर ये जीभ में बदल गया, क्षतिपूरक दीर्घीकरण हो गया। ठीक है, तो खास विशेषता इस भाषा की रही है ये। अगर हम व्याकरणिक संरचना संबंधी विशेषताओं में देखें तो शब्दकोशीय प्रवृत्तियां हैं। इसमें संस्कृत के सरलीकरण की प्रक्रिया जो शब्द परिवर्तित हुए थे उनमें पुनः तत्समीकरण की प्रवृत्ति शुरू हो गई। यानी कि इसके पहले आप देखेंगे, देखिए संस्कृत तत्सम के लिए जानी जाती है, पाली में मैंने बताया कि ये तद्भव आ जाती है, लेकिन फिर प्राकृत में आप देख रहे हैं कि पुनः तत्सम की प्रक्रिया शुरू हो गई। और यहां पर आप देखिए अति, अई, अति, तो ये भाषा विकास हो रहा है। यानी कि भाषा अपने पहले के तरफ़ भी रिवर्स हुई है कई बार, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। अब प्राकृत का भी विशद अध्ययन कुछ विद्वानों ने किया है, जिन्हें कि हमें जानना जरूरी है। खासतौर से प्राकृत के भेद को लेकर अलग-अलग विद्वानों ने अपने विचार व्यक्त किए हैं, जिसमें भरत मुनि का नाम आता है। जब भरत मुनि का नाम लिया जाए तो तुरंत आपके दिमाग में रस सिद्धांत आ जाएगा, लेकिन भरत मुनि नाट्यशास्त्र में केवल रस का ही अध्ययन नहीं करते हैं, बल्कि उसमें भाषा विज्ञान का भी उन्होंने अध्ययन किया और प्राकृत का भेद किया। मुख्य रूप से उन्होंने दो भेद किए प्राकृत के, मुख्य प्राकृत और गौण प्राकृत। मुख्य प्राकृत में उन्होंने मागधी, अवंतिजा, प्राच्या, सूरसेनी, जिसको कि शौरसेनी कहा जाता है, अर्धमागधी, बाहलिक, दाक्षिण दाक्षिणात्य, जिसको कि महाराष्ट्री कहा जाता है, गौण भी भाषा जिसमें कि शाबरी, आभीरी, चांडाली, सचरी, द्राविड़ी, उदज्जा, बनेचरी। तो आप ध्यान में रखिए, कुछ ऐसे शब्द इसमें होंगे जो कि नए भी होंगे, कुछ पुराने भी होंगे, जैसे मागधी हो गया, शौरसेनी है, अर्धमागधी, ये प्रायः पढ़ते रहते हैं। लेकिन ध्यान में रखना है कि मान लीजिए सवाल पूछ लिया जाए भरत मुनि से रिलेटेड कि उन्होंने प्राकृत के कितने भेद किए, दो भेद किए, मुख्य प्राकृत और गौण प्राकृत, ठीक है। इसमें जैसे आभीरी शब्द को भी आपको ध्यान में रखना है, आगे चलकर इस पर विद्वानों ने थोड़ा बहुत विचार किया हुआ है। भरत मुनि के बाद नाम आता है वररुचि का। वररुचि जिनके ग्रंथ का नाम है प्राकृत प्रकाश। कई बार ग्रंथ भी पूछ लेता है तो इसको तो आप ध्यान ही में रखेंगे। वररुचि ने प्राकृत के भेद करते हुए सौरसेनी प्राकृत, महाराष्ट्री प्राकृत, मागधी प्राकृत, पैशाची प्राकृत, यानी आप देख रहे हैं कि ये बहुत ज्यादा तामझाम इन्होंने नहीं किया, बल्कि चार तरीके के प्राकृतों की बात की है। हेमचंद जिन्होंने रचना लिखी प्राकृत व्याकरण, और इन्होंने तीन तरीके के प्राकृत की बात की। एक तो उन्होंने कहा अर्धमागधी, दूसरा कहा चूलिका और तीसरा अपभ्रंश, ठीक है। चूलिका पैशाची को दंडी ने भूत भाषा कहा है। ये यहाँ पर फैक्ट्स है, कई बार सवाल पूछ लिया जाता है कि प्राकृत में चूलिका पैशाची को भूत भाषा शब्द का यूज किसने किया था, या फिर भूत भाषा का संबंध किससे है, किस विद्वान ने इस शब्द का प्रयोग किया है, तो आचार्य दंडी ने किया है। ये वही दंडी हैं जिन्होंने गुण रीति या अलंकार संप्रदाय में काव्य शोभा करान धर्मान अलंकारान प्रक्षते की परिभाषा दी, ये वही है, वहीं से इन्होंने इसका दिया हुआ है। जैसा कि मैंने ऊपर ही बताया था कि हेमचंद को प्राकृत का पाणिनि कहा जाता है। पाणिनि मतलब जिन्होंने संस्कृत में अष्टाध्यायी लिखा, वैसे ही हेमचंद ने प्राकृत में विस्तार से विचार किया और उनकी किताब का नाम है प्राकृत व्याकरण, इसलिए इनको पाणिनि कहा गया है। ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर आप लोग देखेंगे तो सवाल खूब पूछा गया है।
तो ये रहा विस्तार से प्राकृत के ऊपर। अब हम बात करते हैं मध्यकालीन आर्य भाषा की तीसरी अवस्था जो है उसके ऊपर। तीसरी अवस्था अपभ्रंश है। अपभ्रंश मध्यकालीन और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की कड़ी है। अपभ्रंश की खास विशेषता यही है कि मध्यकालीन आर्य भाषाएँ जितनी भी रही हैं और आधुनिक आर्य भाषा, इन दोनों के बीच में पुल का काम करती है। भाषा के अर्थ में इसका प्रयोग छठी सदी से होना शुरू हो गया था, यानी कि आपने देखा 500 ईस्वी से 1000 ईस्वी के बीच में इसका समय माना गया है। तो 500 ईस्वी को हम छठी सदी कहेंगे। जैसे वर्तमान समय में 2023 चल रहा है तो इसको हम बोलते हैं 21वीं सदी, ठीक है। तो उसी तरीके से अपभ्रंश का प्रयोग कब से होता है ये भी सवाल पूछा गया है, छठी सदी के आसपास से शुरू हो जाता है। और पाली की तरह अपभ्रंश के नामों को लेकर या फिर इसके अर्थ को लेकर विद्वानों में बड़ा मतभेद रहा है। अपभ्रंश को अवहंस, ग्रामीण भाषा, देशी भाषा, आभीर, आभिरोक्ति, विभ्रष्ट, अवहट्ट, अवहट आदि नामों से जाना जाता है। तो इन नामों को बिल्कुल ध्यान में रखें किस भाषा से रिलेटेड है। और कई बार तो सवाल भी पूछा जाता है कि ग्रामीण भाषा नाम किसने दिया, देशी भाषा किसने कहा, आभीर किसने कहा है, ठीक है। तो जैसे इसमें भरत मुनि का नाम आ जाता है, ठीक है। आभीर शब्द का उन्होंने प्रयोग किया था, ऊपर में आपने देखा था, क्योंकि प्राकृत से ही धीरे धीरे अपभ्रंश की शुरुआत होती है, तो एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। वाक्य पदीयम में भर्तृहरि ने बताया कि सर्वप्रथम ब्याडी ने संस्कृत के मानक शब्दों से भिन्न संस्कार च्युत, भ्रष्ट और अशुद्ध शब्दों को अपभ्रंश कहा है। अब यहाँ पर वाक्य पदीयम एक रचना है जिसके लेखक हैं भर्तृहरि। इन्होंने एक कवि का, एक व्यक्ति का उल्लेख किया जिसका नाम है व्याडी। और व्याडी के ग्रंथों में इन्होंने देखा कि संस्कृत के मानक शब्दों से हटकर संस्कार च्युत यानी कि तत्सम शब्द या फिर अलग ढंग के शब्दों का प्रयोग किया गया और अशुद्ध शब्दों के रूप में या भ्रष्ट शब्दों के रूप में अपभ्रंश। अपभ्रंश बहुत आप देख रहे हैं कि सकारात्मक अर्थ में शब्द नहीं है ये, ठीक है ना। अपभ्रंश जैसे कोई भ्रष्ट शब्द हो जिसका कि अर्थ खो गया हो तो उसको अपभ्रंश कहा गया। ब्याडी के ग्रंथ का नाम है लक्ष्य श्लोकात्मक संग्रह, जो कि इस समय उपलब्ध नहीं है, लेकिन परीक्षा में हो सकता है कि सवाल पूछा जाए तो ये मानकर चलिए कि हमें याद रखना चाहिए कि लक्ष्य श्लोकात्मक संग्रह, लाखों श्लोकों का इन्होंने संग्रह किया था अपनी पुस्तक का नाम व्याडी के ग्रंथ का नाम है। अब अपभ्रंश का प्रामाणिक प्रयोग कहाँ हुआ, इसको लेकर भी रिसर्च हुए तो पता चला कि पतंजलि के महाभाष्य में अपभ्रंश का प्रामाणिक प्रयोग हुआ है। ये भी यूजीसी नेट के पेपर को आपने देखा होगा तो उसमें यह सवाल पूछा जा चुका है कि पहली बार प्रामाणिक तौर पर अपभ्रंश शब्द का प्रयोग किसके ग्रंथ में मिलता है, तो वो हो गया महाभाष्य। पतंजलि ने अपभ्रंश का प्रयोग अपशब्द के समानार्थक रूप में किया है।
जैसा कि ऊपर आपने देखा कि ब्याडी जिस अर्थ में प्रयोग कर रहे थे लगभग उसी से मिलता जुलता अपशब्द के समानार्थक रूप में अपभ्रंश का प्रयोग किया गया है। डॉक्टर उदय नारायण तिवारी और भोलानाथ तिवारी के अनुसार अपभ्रंश शब्द का भाषा के अर्थ में प्रयोग सर्वप्रथम चंड, जिन्होंने छठी सती ने अपने ग्रंथ प्राकृत लक्षण में किया है। आप देखिए ऊपर एक ब्याडी नाम का व्यक्ति आया हुआ था, यहाँ एक चंड नाम का व्यक्ति आया और इस इन चंड के पुस्तक का नाम है प्राकृत लक्षण। तो ये आप नोट कर लीजिए कि प्राकृत लक्षण किसकी रचना है, वो है चंड की। और ऊपर हमने बताया प्राकृत व्याकरण, वो हो गई हेमचंद्र की। तो देखिए परीक्षा में थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है तो बड़ी दिक्कत होती है, लेकिन उम्मीद है कि मैं कंफ्यूजन को दूर करके बताने का प्रयास कर रहा हूं, तो आप जरूर उसको क्लियर करके अपने दिमाग में फोल्डर बनाकर रखेंगे। अब यहाँ पर एक और चर्चा की गई कि रामचंद्र शुक्ल के अनुसार, यानी हिंदी साहित्य का इतिहास जब आप पढ़ेंगे, रामचंद्र शुक्ल ने अपभ्रंश के बारे में उल्लेख किया है। पहले तो उन्होंने कहा कि प्राकृत की अंतिम अप, अपभ्रंश अवस्था का उन्होंने एक उल्लेख किया है शब्द का। तो रामचंद्र शुक्ल के अनुसार अपभ्रंश नाम पहले पहल बलभी के राजा धारसेन द्वितीय के शिलालेख में मिलता है, जिसमें उसने अपने पिता गुहसेन को संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा है। ये यहाँ पर टर्निंग पॉइंट्स आप देख रहे हैं कि गुहसेन नाम का जो व्यक्ति है वो संस्कृत का भी ज्ञाता था, प्राकृत का ज्ञाता था और अपभ्रंश तीनों का कवि कहा गया है। तो इसको इंपॉर्टेंट करके आप अपने नोटबुक में रख लीजिए। गुहसेन, गुहसेन संस्कृत, प्राकृत और अपभ्रंश तीनों का कवि था, तीनों भाषाओं में लिखता था। अब अपभ्रंश को लेकर अलग-अलग नाम दिए गए हैं। आचार्य दंडी ने इसको आभीरों की भाषा या फिर आभीर कहा अपभ्रंश को। भरत मुनि ने आभीरोक्ति कहा। वाग्भट्ट और हेमचंद्र ने इसे ग्राम भाषा कहा। कीथ ने अपभ्रंश का संबंध आभीरों और गुर्जरों से माना। रुद्रट, जो कि अलंकार शास्त्री हैं, इन्होंने अपने ग्रंथ काव्यालंकार में छह भाषाओं का उल्लेख किया है, जिसमें एक भाषा के तौर पर अपभ्रंश भी उन्होंने रखा हुआ है। तो ये अपभ्रंश से जुड़े हुए कुछ विद्वान थे जिन्होंने कि अपभ्रंश को अलग-अलग नामों से पुकारा है। दामोदर पंडित ने उक्ति व्यक्ति प्रकरण में कौशल की भाषा को अपभ्रष्ट कहा है। उक्ति व्यक्ति प्रकरण जब आप आदिकाल पढ़ेंगे तो वहां पर इसका जिक्र होता है और इसके लेखक हैं दामोदर पंडित। ठीक है, तो इन्होंने उक्ति व्यक्ति प्रकरण में कौशल की भाषा को अपभ्रष्ट कहा।
इसके अतिरिक्त कुछ विद्वान और हैं जिसमें ग्रियर्सन, पिशेल, भंडारकर, चटर्जी, उलनर आदि विद्वानों ने अपभ्रंश को देश भाषा माना है। ऊपर हमने आपसे बातचीत किया था कि कुछ विद्वानों ने देश भाषा के तौर पर ही इसको देखा है, जिसमें ग्रियर्सन को आप याद करके रख सकते हैं, भंडारकर को याद कर लीजिए, बाकी तो बहुत खास नाम महत्व नहीं है। इनका विरोध कुछ अन्य विद्वानों ने किया, जिसमें नाम है कीथ, याकोबी, जुल ब्लाक, अल, अल्सडार्फ आदि विद्वानों ने अपभ्रंश को देश भाषा नहीं माना है। तो एक ही पंक्ति में आप देख रहे हैं कि जिन लोगों ने माना है उनका भी नाम दिया गया है और जिन्होंने नहीं माना है उनका नाम यहाँ पर दिया गया है। महाकवि कालिदास की कृति यानी रचना विक्रमोर्वशीयम के चतुर्थ अंक में अपभ्रंश के कुछ छंद मिलते हैं। कालिदास का भी जिक्र आ गया यहाँ पर कि उनकी रचना जो विक्रमोर्वशीयम है इसके चौथे अंक में अपभ्रंश के कुछ छंद मिलते हैं। इसके अतिरिक्त धनपाल द्वारा रचित भविष्यत कहा, जिसको कि भविष्यदत्त कथा भी कहा जाता है, इसको अपभ्रंश का प्रथम प्रबंध काव्य माना गया है और इसका संपादन डॉक्टर याकोबी ने किया हुआ है। तो धनपाल का जिक्र आप हिंदी साहित्य का इतिहास पढ़ेंगे, उसमें आदिकाल पढ़ेंगे तो नाम आता है, ठीक है। जैन कवियों के संदर्भ में इनका उल्लेख किया गया है। तो इसको ध्यान में रखिए आप कि इनकी रचना भविष्यत कहा को अपभ्रंश का प्रथम प्रबंध काव्य माना गया है। बात यही नहीं रुकी, अपभ्रंश के भी भेद किए गए हैं, ठीक है। और अलग-अलग विद्वानों ने अपभ्रंश के भेद किए हुए हैं और कहीं तीन भेद है, कहीं दो भेद है, कहीं, ठीक है। तो इस तरीके से हमें ध्यान में रखना है। उन भेदों की चर्चा करें तो सबसे पहला जो नाम आता है वो नाम है नामी साधु, मार्कंडे नामवर सिंह। इन लोगों के नामों को आप अपने दिमाग में रखिए कि अपभ्रंश का इन्होंने भेद किया हुआ है। इसमें जो नाम है नामी साधु, इनके पुस्तक का तो नाम नहीं पता चलता है, लेकिन उन्होंने अपभ्रंश का भेद करते हुए तीन भेदों भेद किए हैं, उपनागर, आभीर, ग्राम्य, ठीक है। तो यहाँ पर जो उपनागर शब्द है इसको आप राजस्थान की बोली से लगा सकते हैं। जैसे आपके दिमाग में आया होगा कि उपनागर क्या है, तो ऐसी बोली जो कि राजस्थान की बोली है, ठीक है। और नागर जो है, नागर शब्द जो है वो देवनाग, जो गुजरात की बोली इसको माना जाता है, जब हम आगे बात करेंगे, ठीक है। तो उपनागर का संबंध राजस्थान से है और नागर का संबंध गुजरात से। तो नामी साधु ने तीन भेद किए अपभ्रंश के, उपनागर, आभीर, ग्राम्य।
मार्कंडेय ने प्राकृत सर्वस्व नामक पुस्तक में अपभ्रंश के तीन भेद किए, नागर, उपनागर, ब्राचड़। ठीक है, ब्राचड़ जो है ये सिंध की बोली है। ठीक है, सिंध एक जो क्षेत्र है भारत में, वहां की बोली ब्राचड़ से जुड़ी हुई है। उपनागर जैसा कि मैंने बताया राजस्थान है। तो अभी तक किताबों में आप पढ़ते आ रहे होंगे कि नागर, उपनागर, ब्राचड़ खूब याद करते रहे होंगे। अब कुछ चीजें क्लियर हुई होंगी कि भाई आखिरकार नागर जो दिया गया है वो गुजरात से जुड़ा हुआ है, उपनागर राजस्थान से, ब्राचड़ सिंध से जुड़ा हुआ है। तो इसकी चर्चा मार्कंडेय ने प्राकृत सर्वस्व नामक पुस्तक में किया है। तो आप देख रहे हैं कि प्राकृत को साथ में जोड़ते हुए दो तीन रचनाएं हो गई। एक तो मैंने प्राकृत व्याकरण बताया, तो आपके दिमाग में बैठ गया होगा हेमचंद। फिर मैंने बताया प्राकृत लक्षण, जिसमें चंड कवि का नाम आ गया। फिर हो गया प्राकृत सर्वस्व मार्कंडेय। आगे चलकर नामवर सिंह ने भी हिंदी के विकास में अपभ्रंश का योग नामक पुस्तक में उन्होंने अपभ्रंश के दो भेद किए, पूर्वी और पश्चिमी। तो सामान्य रूप से आप देख रहे हैं कि ये भेद ज्यादा आपके दिमाग में रहेगा कि पूर्वी अपभ्रंश और पश्चिमी अपभ्रंश। जब आप हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के असिस्टेंट प्रोफेसर का पुराना क्वेश्चन पेपर देखेंगे तो उसमें सवाल पूछा गया था कि नामवर सिंह ने अपभ्रंश के कितने भेद किए हैं। ठीक है, तो उसमें ऑप्शन दिया गया था कि दो, तीन, चार, पांच ऐसे करके। तो ज्यादातर लोगों ने तो तीन भेद किए, लेकिन नामवर सिंह ने यहाँ पर दो भेद किए हैं और कौन-कौन से किए हैं वो आपके दिमाग में आ गया होगा। तो अपभ्रंश के भेद का जो ये चार्ट बनाया गया है वो अपने दिमाग में रखिए। आगे अपभ्रंश पर कुछ लोगों ने और विचार किया, जिसमें कि डॉक्टर हरदेव बाहरी, जिनकी व्याकरण की पुस्तक का जिक्र मैं बार-बार करता हूं, ठीक है, हिंदी भाषा या फिर हिंदी व्याकरण से रिलेटेड उन्होंने किताब लिखी, वही हरदेव बाहरी हैं। इन्होंने कहा कि सातवीं शती से ग्यारहवीं शती तक के समय को अपभ्रंश का स्वर्ण काल कहा। अब ये वही सातवीं शती से ग्यारहवीं शती का समय है जब हिंदी साहित्य में आप देखेंगे तो आदिकाल चल रहा है। ठीक है, तो आदिकाल में भी आप देखते हैं कि दो तरीके की भाषाओं का प्रयोग किया गया, अपभ्रंश और देश भाषा। इसीलिए रामचंद्र शुक्ल ने अपने प्रकरण भी निर्धारित किए हैं कि अपभ्रंश भाषा पर आधारित लिखी गई रचनाएं और देश भाषा काव्य पर आधारित लिखी गई रचनाएं, अलग-अलग प्रकरण। तो हरदेव बाहरी ने उसको अपभ्रंश का स्वर्ण काल कहा है। इसके अतिरिक्त डॉक्टर सुनीति कुमार चटर्जी और धीरेन्द्र वर्मा ने अपभ्रंश को भारतीय आर्य भाषा के विकास की एक स्थिति माना है। इनके अनुसार छठी से ग्यारहवीं सदी तक प्रत्येक प्राकृत का अपना अपना अपभ्रंश रूप रहा होगा। तो ये दोनों विद्वानों का मानना है कि छठी से ग्यारहवीं सदी के बीच में प्राकृत ही अलग-अलग रूप धारण करके आई, जिसमें जिसका रूप अपभ्रंश रूप रहा है।
तो ये कुछ मुख्य बातें थी अपभ्रंश यानी कि प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश जो तीसरी अवस्था है वो, ठीक है। अब बात करते हैं हम अपभ्रंश का ही अगला जो रूप, विकसित रूप था, उसका नाम था अवहट्ट। कई बार हम हम जब पढ़ते हैं किताबों को तो अपभ्रंश और अवहट्ट में बहुत अंतर नहीं कर पाते हैं, दोनों को लगभग एक ही समझते हैं, लेकिन थोड़ा बहुत इसमें अंतर है। आप अवहट्ट जो है वो अपभ्रंश का अगला रूप है, एक तरीके से देखा जाए तो, यानी कि बाद का रूप है। इसका जो समय निर्धारित किया विद्वानों ने 900 ईस्वी से लेकर 1100 ईस्वी तक निश्चित किया गया है। और ये वही समय है जब विद्यापति इत्यादि अपनी रचनाओं में देसिल बयाना सबजन मिठ्ठा ते तैसन अवहट्ठा, अवहट्ठा का प्रयोग वहां पर अवहट्ट इसी शब्द का प्रयोग उन्होंने किया था। तो साहित्य में चौदहवीं शती तक इसका प्रयोग होता रहा और विद्यापति का भी लगभग यही समय रहा है। सुनीति कुमार चटर्जी के अनुसार अवहट्ट भाषा अपभ्रंश और पुरानी हिंदी के बीच की कड़ी मानी जाती है। इसके पहले आपने देखा कि जो अपभ्रंश है उसको विद्वानों ने कहा कि ये मध्यकालीन और आधुनिक आर्य भाषाओं के बीच की है, लेकिन यहाँ पर सुनीति कुमार चटर्जी ने कहा कि जो अवहट्ट है वो अपभ्रंश और पुरानी हिंदी, यानी कि अवहट्ट के बाद का जो विकसित रूप है वो पुरानी हिंदी है। वहीं से सवाल पूछा जाता है कि इसका नामकरण किसने किया, फिर बाद में ये हिंदी में कन्वर्ट हो जाती है। अवहट्ट शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग वर्ण रत्नाकर यानी कि जिसके लेखक हैं ज्योतिश्वर ठाकुर के ग्रंथ में मिलता है। वर्ण रत्नाकर में अवहट्ट शब्द का सबसे पहला प्रयोग दिखाई पड़ता है, जबकि अपभ्रंश का आपने देखा कि महाभाष्य में दिखाई पड़ता है। तो इन अंतरों को बिल्कुल ध्यान में रखिए, तभी आपको आनंद आएगा। इसके बाद अवहट्ट का उल्लेख अन्य ग्रंथों में भी मिलता है, जिसका नाम है संदेश रासक, अब्दुल रहमान की रचना है, इसमें अवहट्ट का उल्लेख हुआ है। प्राकृत पैंगलम के टीकाकार वंशीधर ने इस भाषा को अवहट्ट माना है। जो प्राकृत पैंगलम के टीकाकार हैं उन्होंने भी अवहट्ट का प्रयोग किया। विद्यापति ने कीर्तिलता की भाषा को अवहट्ट कहा है। तो यहाँ पर एकदम से क्लियर हो गया कि अगर सवाल पूछा जाएगा कीर्तिलता किस भाषा में लिखी गई है, अगर विकल्प में अपभ्रंश भी रहेगा और अवहट्ट भी रहेगा तो अब आप लोग क्या लगा कराएंगे, अवहट्ट लगा कराएंगे। और मैंने एक श्लोक भी कहा था कि देशिल बयाना सब जन मिठ्ठा ते तैसन अवहट्टा, वहां पर प्रयोग किया गया, ते तो अवहट्ट हो गया। अब उसी का जो अगला रूप है वो है पुरानी हिंदी, यानी कि जिसको प्रारंभिक हिंदी कहा जाता है।
और बड़ा ही मशहूर प्रश्न पूछा जाता है कि पुरानी हिंदी नाम किसने दिया? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने परवर्ती अपभ्रंश को ही पुरानी हिंदी कहा है। आठवीं नौवीं शताब्दी में सिद्धों की भाषा में हमें अपभ्रंश से निकली, निकलती हिंदी स्पष्टतः दिखाई पड़ती है। सिद्धों की एक भाषा का प्रयोग विद्वानों ने बताया, जिसको कि आपने पढ़ा होगा संधा भाषा का प्रयोग, ठीक है। लेकिन उनकी रचनाओं में भी हमें अपभ्रंश यानी या पुरानी हिंदी का रूप दिखाई पड़ता है। धीरे धीरे इसे पता चलता है कि जो आज की हिंदी है उसका विकास इसी पुरानी हिंदी से धीरे धीरे हुआ है। पौमचर्यों में भी आरंभिक हिंदी के छिटपुट उदाहरण मिलते हैं। पौमचर्यों किसकी रचना है आपके दिमाग में तुरंत आ गया होगा। इसके बाद विद्यापति और ज्योतिश्वर ठाकुर के यहाँ भी पूर्वी हिंदी के शब्द दिखाई पड़ते हैं। यानी पूर्वी हिंदी इसमें क्या हो गया, आ, जो पुरानी हिंदी है, ठीक है, पुरानी हिंदी के भी दिखाई पड़ते हैं। नाथों और जोगियों की वाणी में भी आरंभिक हिंदी का निखरा रूप दिखाई पड़ता है, ठीक है। नवलख पातर आगे नाचे पीछे सहज अखाड़ा, तो नाथों और सिद्धों की वाणियों में भी आरंभिक हिंदी का रूप दिखाई पड़ता है। इसीलिए कुछ विद्वानों ने गोरखनाथ को प्रारंभिक हिंदी का पहला कवि भी माना है। किसने माना है? आपका दिमाग दौड़ना शुरू कर दिया होगा कि हमने कहीं पढ़ा था। शुद्ध खड़ी बोली के प्रारंभिक नमूने खुसरो की शायरी में भी मिलते हैं, ठीक है, कि एक थाल मोती से भरा, आगे पूरा आप लोग जानते हैं। तो पुरानी हिंदी यानी प्रारंभिक हिंदी कहाँ कहाँ मिलती है, कैसे कैसे उसका विकास हुआ है, ये हो गया। अब हम बात करते हैं कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएँ जो हैं, जिसमें कि हमने हिंदी, बांग्ला, उड़िया, असमिया, मराठी इत्यादि भाषाओं का उल्लेख किया था शुरू में ही, इनका विकास अपभ्रंश से ही हुआ है। अब आधुनिक भारतीय आर्य भाषा पर सबसे पहले अगर किसी विद्वान ने विचार किया तो कोई भारतीय नहीं है बल्कि विदेशी हैं, जिनका नाम है हार्नले। जब हम हिंदी पढ़ते हैं तो हमें शुरुआती दौर में आप देखते हैं कि चाहे हिंदी साहित्य का इतिहास हो, उसने भी एक विदेशी ही लिखा, आ, कई भाषा व्याकरण भी विदेशियों ने ही लिखा, जिसमें ग्रियर्सन का नाम आपके दिमाग में तुरंत आना चाहिए। इसके बाद आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं की चर्चा जब भी की जाती है तो सर्वप्रथम 1880 ईस्वी में आधुनिक आर्य भाषाओं का वर्गीकरण हार्नले ने किया था। अभी कुछ साल पहले यूपी हायर एजुकेशन का एग्जाम हुआ था, तो इसमें यह प्रश्न पूछा गया था, ठीक है ना, कि आधुनिक आर्य भाषाओं का वर्गीकरण किसने किया था, तो इसमें नाम था हार्नले का। मतलब आपको ये ध्यान में रखना है, हार्नले ने वर्गीकरण करते हुए क्या किया है उसको हम देख लेते हैं। हार्नले ने क्या किया कि आधुनिक भारतीय आर्य भाषाओं को उन्होंने चार भागों में बांटा हुआ है, ठीक है। और थोड़ा सा इनका वर्गीकरण भी आप देखें कि अजीब है, लेकिन भाषाएँ जो हैं उनको आप तुरंत पकड़ लेंगे कि अच्छा इसको तो हमने देखा ही है कहीं ना कहीं। इन्होंने लिखा पूर्वी गौडियन।
गौडियन गौडियन केंद्र में है, बाकी सब पूर्वी है, पश्चिमी है, उत्तरी है, दक्षिणी। तो गौंडियन को आपको ध्यान में रखना है, बाकी इसके पहले के शब्दों को तो आप जोड़ ही लेंगे। पूर्वी में क्या आया? पूर्वी हिंदी, बंगला, असमिया या असमी, उड़िया। तो एक तरीके से आपके दिमाग में तुरंत भारत का मैप भी आ जाना चाहिए कि ये जो इलाका है ये किसमें आ गया? पूर्वी गौंडियन में, जिसमें कि पूर्वी हिंदी, बंगला, असमी और उड़िया। इसके बाद पश्चिमी गौंडियन है, जिसमें कि पश्चिमी हिंदी, ठीक है, और राजस्थानी, गुजराती, सिंधी, पंजाबी। यानी कि ये वाला इलाका है। अगर अगर हम टेढ़ा मेढ़ा भारत का थोड़ा नक्शा बना भी देते हैं आप लोगों के पहचानने के लिए, तो ये वाला जो इलाका है ये किसमें आ गया आपका? पश्चिमी गौंडियन में आ गया, ठीक है। ये पूर्वी हो गया और ये हो गया पश्चिमी। इसके बाद उत्तरी गौंडियन में क्या आ गया? गढ़वाली, नेपाली, पहाड़ी, ये हो गया उत्तरी वाला, ठीक है। इसके बाद है दक्षिणी गौंडियन, जिसमें कि केवल मराठी आता है, ये जो है दक्षिणी हो गया। तो पूरा आपके दिमाग में मैप भी आ गया होगा और तुरंत हार्नले द्वारा जो दिया गया वर्गीकरण है ये भी आप तुरंत समझ गए होंगे, ठीक है ना। तो इसी तरीके से अपने दिमाग में बैठाते जाइए और आगे आप चलकर आपको पता चलेगा कि हमने पूर्वी हिंदी में क्या पढ़ा, पश्चिमी हिंदी में क्या पढ़ा था, राजस्थानी में क्या पढ़ा, ठीक है। फिर इसी को पहाड़ी, बिहारी हिंदी, इसी तरीके से बांट दिया जाता है पूरा। आगे बात करते हैं कि हार्नले के बाद जॉर्ज ग्रियर्सन ने भी काफी काम किया इस पर। इनकी रचना का नाम है लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया, जिसको कि हम भारत के भाषा सर्वेक्षण के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसमें इन्होंने वर्गीकरण किया कि इसमें इन्होंने जो वर्गीकरण किया है बाहरी उपशाखा, मध्य उपशाखा, भीतरी उपशाखा। बाहरी उपशाखा के अंतर्गत इन्होंने उत्तरी पश्चिमी समुदाय जिसमें लहंदा सिंधी का नाम दिया, दक्षिणी समुदाय में मराठी का नाम दिया। जहां पर हार्नले ने गौडियन शब्द का प्रयोग किया था, वहीं यहाँ पर देख रहे हैं ये समुदाय इत्यादि का प्रयोग कर रहे हैं। और उन्होंने भी दक्षिणी गौडियन में मराठी को रखा था और ग्रियर्सन ने भी रखा हुआ है। इसके बाद आप देख रहे हैं कि पूर्वी समुदाय जिसके अंतर्गत उड़िया, बिहारी, बंगला, असमिया, जिसको कि हार्नले, आपके दिमाग में हार्नले और ग्रियर्सन दोनों रहने चाहिए तब ज्यादा समझ में आएगा। तो पूर्वी गौंडियन में उन्होंने रख दिया उड़िया, बिहारी, बांग्ला, असमिया, इन सबको। फिर मध्य उपशाखा के अंतर्गत मध्यवर्ती समुदाय पूर्वी हिंदी, ठीक है, पूर्वी हिंदी को रख दिया गया। फिर भीतरी उपशाखा, इसमें केंद्रीय समुदाय में पश्चिमी हिंदी, पंजाबी, भीरनी, राजस्थानी, खानदेशी, गुजराती, कुछ कुछ मिलता जुलता है और कुछ कुछ नए नए भी आपको दिख रहे हैं एरिया। पहाड़ी समुदाय में पूर्वी पहाड़ी जो कि नेपाली हो गई, मध्य पहाड़ी, केंद्रीय पहाड़ी और पश्चिमी पहाड़ी, जिसमें कि गढ़वाल इत्यादि का चर्चा किया जाएगा।
तो ये तो हो गया ग्रियर्सन का। अब कुछ भारतीय विद्वान हैं जिसमें कि सुनीति कुमार चटर्जी ने काम किया। इन्होंने ध्वनि और व्याकरण को आधार बनाते हुए ग्रियर्सन के वर्गीकरण की आलोचना की और अपना वर्गीकरण प्रस्तुत किया। और इन्होंने जो वर्गीकरण प्रस्तुत किया है उसको याद करना थोड़ा कठिन ही है, शब्दों को आप देख रहे हैं। इसमें एक शब्द है मध्य देशी, इसको आप जरूर ध्यान में रखिए। बाकी उदीच्य में आएगा सिंधी, लहंदा, पंजाबी, यानी कि जो ऊपर भारत का नक्शा आपके दिमाग में होना चाहिए, ठीक है। तो जो ऊपर में है सिंधी, लहंदा, पंजाबी, ये एरिया हो गया। प्रतीच्य जो कि पश्चिमी क्षेत्र में है, राजस्थानी, गुजराती। मध्य देशी, मध्य देशी मतलब जो बीच में का एक तरीके से देखा जाए, ठीक। तो पश्चिमी हिंदी। प्राच्य यानी कि जो पूरब का हिस्सा है। तो इस तरीके से सुनीति कुमार चटर्जी ने इसका वर्गीकरण किया। अब क्या है कि सुनीति कुमार चटर्जी ने किया तो एक विद्वान और आ गए जिनका नाम है डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। इन्होंने सुनीति कुमार चटर्जी, सुनीति यहाँ पर नाम आ रहा है तो आप इनको मेल समझिए, फीमेल नहीं थी, सुनीति कुमार चटर्जी काफी भाषा विज्ञान में उन्होंने काम किया। तो धीरेन्द्र वर्मा ने सुनीति कुमार चटर्जी के वर्गीकरण में सुधार कर अपना वर्गीकरण प्रस्तुत किया। और क्या सुधारा है आप लोग देख ही सकते हैं। उदीच्य एकदम से ले लिया इन्होंने, प्रतीच्य भी ले लिया, मध्यदेशी भी ले लिया। एक ही बस यहाँ पर सुधार किया है कि दाक्षिणात्य मराठी शब्द का इन्होंने यूज कर दिया है, ठीक है। तो बहुत कुछ ज्यादा तो धीरेन्द्र वर्मा ने सुधार नहीं किया है, धीरे धीरे इन्होंने सुनीति कुमार चटर्जी का ही उठा लिया है देखा जाए तो। प्रतीच्य में बल्कि इन्होंने गुजराती को डाल दिया और मध्यदेशी में बाकी को उठाकर रख दिया है। यही परिवर्तन है और इसे आपको सीख लेना है कि कोई नया काम करना है तो थोड़ा बहुत इधर उधर करके अपना नया काम आप कर सकते हैं, बहुत कुछ अंतर नहीं है सुनीति कुमार चटर्जी और धीरेन्द्र वर्मा में आप देख रहे हैं सीधे सीधे, ठीक है। तो ये हो गया। अब इसके बाद भोलानाथ तिवारी ने भी अपभ्रंश का वर्गीकरण किया, जिसमें कि उन्होंने कुछ नया किया है। भोलानाथ तिवारी का नया यहाँ पर दिख रहा है। ब्राचड़ पैसाची, जिसको कि पश्चिमोत्तरी कहा गया, लांदा, पंजाबी, सिंधी, पश्चिमी हिंदी। शौरसेनी जो कि मध्यवर्ती के अंतर्गत आई, राजस्थानी, पहाड़ी, गुजराती। अर्धमागधी पूर्वी हिंदी के रूप में, मागधी, बिहारी, बंगला, उड़िया, असमिया, महाराष्ट्री, मराठी। तो धीरे धीरे आपके दिमाग में आना शुरू हो गया हो कि हम जो पढ़ते थे कि पश्चिमी हिंदी का विकास इससे हुआ है, पूर्वी हिंदी का विकास इससे हुआ है, बिहारी हिंदी का विकास इससे हुआ है, तो कहाँ से पढ़ते थे, वो धीरे धीरे अब आपके सामने कुछ कुछ रूप तैयार हो रहा होगा।
भोलानाथ तिवारी के बाद हरदेव बाहरी ने भी विचार किया है, वर्गीकरण किया। तो इसमें उन्होंने दो कैटेगरी बनाई, हिंदी वर्ग और हिंदीतर, यानी कि अहिंदी वर्ग। हिंदी वर्ग में उन्होंने मध्य पहाड़ी, राजस्थानी, पश्चिमी हिंदी, हिंदी, बिहारी हिंदी, पूर्वी को रखा। यानी कि इनका ऐसा मानना है कि बहुत ज़्यादा पॉइंट में वर्गीकरण न करके दो ही में किया जाए, जिससे कि विद्यार्थियों को आसानी भी हो। तो ये एक तरीके से देखा जाए इनका तो सही है। और इन्होंने हिंदी तर में क्या किया, उत्तरी नेपाली, पश्चिमी पंजाबी, सिंधी, गुजराती जो हिंदी से अलग है, दक्षिणी में सिंहली जो कि ये तो श्रीलंका में बोली जाती है, मराठी हो गई, पूर्वी में उड़िया, बंगला, असमिया। तो दो ही कैटेगरी हरदेव बाहरी ने किया है। तो इस तरीके से मेरी कोशिश रही, हो सकता है कि ये वीडियो लंबी भी हो गई होगी, लेकिन भाषा विज्ञान थोड़ा सा बोरियत वाला पेपर होता है, लेकिन समझने वाला पेपर होता है। फिर भी आप लोग कहानी की दृष्टि से स्टोरी के रूप में इसे पूरे लेक्चर को लिया होगा और इकाई एक आपकी अच्छे से तैयार हो गई होगी, आप किसी तरीके का कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ होगा। तो कमेंट्स कर कर जरूर बताइएगा कि ये हमारा प्रयास कैसा लगा। इसी तरीके से हम जल्दी जल्दी बीसों इकाइयों को कवर करने की कोशिश करेंगे। आप लोग इस चैनल को जितना स्नेह, प्यार और व्यूज देंगे उतना ही हमारा मनोबल बढ़ेगा। तो आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।